हेलो दोस्तों, मैं शिवांग भारद्वाज एक बार फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों study with Bhardwaj पे मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हूँ जिस जो कि आजकल वीडियो चल रही है टारगेट एजी जेई 2018 की, जिसका एग्जाम बहुत ही जल्दी आने वाला है। ये नई एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ, सीरीज 1000 टॉप क्वेश्चंस की, यानी 1000 बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा, जो कि preparation for agriculture JE technical paper, technical paper की ये preparation होगी। 1000 क्वेश्चंस होंगे जो आपके सिलेबस वाइज होंगे, सभी सिलेबस के इसमें सभी सब्जेक्ट से इसमें मिक्स क्वेश्चन होंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। तो सारी वीडियोस देखते चलिएगा। जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आगे की वीडियोज आपको मिलती रह सकें। चलिए शुरू करता हूँ क्वेश्चन नंबर 1 से। भारत में सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म है कहाँ? सूरतगढ़। 2 नंबर है भारतीय दलहन शोध संस्थान है कहाँ? कानपुर में है। 3 नंबर है भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ है? तो वाराणसी में है। 4 नंबर है भारतीय वानिकी शोध संस्थान, तो भारतीय वानिकी शोध संस्थान कहाँ है? देहरादून में है। 5 नंबर है आपका केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान, केंद्रीय केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ है? बंगलोर में है। ये कुछ संस्थान हैं जो इंटरनेशनल और नेशनल लेवल के हैं, तो ये इनके काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं जो आपको याद रखने हैं कि वो एग्जाम्स में कई बार पूछे जा चुके हैं। चलिए 6 नंबर आगे है आपका भारत में हरित क्रांति के जनक। तो भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो हैं हरित क्रांति के जनक हैं। 7 नंबर क्वेश्चन है हरित क्रांति किस पंचवर्षीय योजना में लागू की गई? तो हरित क्रांति जो लागू की गई थी वो तीसरी पंचवर्षीय योजना में लागू की गई थी। आगे आपका 8 नंबर है भारत में हरित क्रांति का दूसरा नाम। तो भारत में हरित क्रांति का जो दूसरा नाम है वो बीज उर्वरक एवं सिंचाई क्रांति है। 9 नंबर क्वेश्चन आपका है हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस फसल में देखा गया? तो हरित क्रांति का जो सर्वाधिक प्रभाव पड़ा है वो किस में पड़ा है? गेहूं में पड़ा है। चलिए 10 नंबर आपका है हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही। तो हरित क्रांति जो लाई गई थी तीसरी पंचवर्षीय योजना में, तो वो कहाँ कहाँ सबसे अधिक सफल रही? तो पंजाब में, हरियाणा में और उत्तर प्रदेश में, इन तीन जगहों पर सबसे अधिक सफल रही है। 11 नंबर है कुल फसल प्रतिशत के रूप में भारत में खाद्यान्न का उत्पादन। तो कुल फसल जो उत्पादित होती हैं भारतवर्ष में, उसमें से जो खाद्यान्न उत्पादन होते हैं उनका सत्तर प्रतिशत लगभग होता है, यानी कि कुल फसलोत्पादन का सत्तर प्रतिशत सिर्फ और सिर्फ खाद्यान्न ही उत्पादन होता है। बारह नंबर है, भारत में गेहूं की किस जात की बहुतायत में खेती की जाती है? तो भारत में जो गेहूं की सर्वाधिक खेती की जाती है वो रेड गेहूं की खेती की जाती है। तेरह नंबर है आपका, वह कौन सा राज्य जो गेहूं की खेती नहीं करता है? यानी भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जो गेहूं की खेती ही नहीं करता है? तो कौन सा है? तमिलनाडु ऐसा राज्य है जहां गेहूं की खेती नहीं होती है। चौदह नंबर है आपका, ऑस्ट्रेलिया की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल। तो ऑस्ट्रेलिया की जो सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है वो गेहूं है। पंद्रह नंबर है, भारत में कौन सी फसल अक्टूबर में बोकर अप्रैल में काटते हैं? तो नॉर्मली से यार रबी की फसल है, रबी की जो मुख्य फसल है वो गेहूं है, तो गेहूं ऐसी फसल है जो अक्टूबर में बोकर अप्रैल में काटी जाती है। या यहाँ पर हो सकता है रबी की फसलें, रबी की फसलें भी ऐसी हैं जो अक्टूबर में बोकर अप्रैल में काटी जाती हैं। चलिए सोलह नंबर है आपका, भारत के कुल क्षेत्रफल में सबसे अधिक क्षेत्रफल की जाने वाली फसल। तो भारत का जो कुल क्षेत्रफल खेती योग्य है उसमें से सर्वाधिक क्षेत्रफल पर कौन सी खेती की जाती है? चावल या धान की खेती सर्वाधिक क्षेत्रफल पर की जाती है। सत्रह नंबर है, उत्पादन की दृष्टि से प्रमुख फसल। उत्पादन की दृष्टि से सर्वाधिक प्रमुख फसल कौन सी है? चावल या धान। इसका जो सर्वाधिक क्षेत्रफल पर भी यही की जाती है और उत्पादन की दृष्टि से सर्वाधिक उत्पादन भी इसी का होता है। संपूर्ण भारत की यहाँ पर बात चल रही है। आगे अठारह नंबर है, भारत का चावल का कटोरा किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो चावल का कटोरा कहा जाता है कृष्णा और गोदावरी डेल्टा को। चावल का कटोरा क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक चावल का उत्पादन भी होता है और सर्वाधिक चावल की खेती भी की जाती है। नौ नंबर उन्नीस नंबर आपका है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश। तो अगर यहाँ पर इंटरनेशनल हम बात करें तो आपका जो चावल का सबसे उत, बड़ा उत्पादक देश आता है वो चीन आता है। चीन जो है चावल का सबसे ही बड़ा उत्पादक देश है। बीस नंबर है, चाय की खेती होती है। तो चाय की खेती कहाँ होती है? पहाड़ी ढालों पर चाय की खेती की जाती है, क्योंकि इसमें पानी का भरा रहना बहुत ही घातक होता है, यानी पानी बस दिया जाए और पानी उतर जाए, तो इसलिए इस पहाड़ी ढाल पर चाय की खेती की जाती है, जिससे कि उसमें एक तरफ से पानी दिया जाता है, दूसरी तरफ से पानी निकलता रहता है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस देखते रहिए क्योंकि आपके एग्जाम्स में बहुत ही फ़ायदेमंद ये साबित होंगे।
इक्कीस नंबर है आपका, सबसे अधिक चाय बागान किस राज्य में है? तो सबसे अधिक जो चाय बागान है वो आसाम में स्थित है। आसाम सबसे अधिक चाय का उत्पादन करता है। बाईस नंबर है, सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? तो सर्वोत्तम जो चाय पैदा होती है वो दार्जिलिंग में पैदा होती है, क्योंकि वहाँ का एटमॉस्फेयर ऐसा है कि वहाँ जो चाय का उत्पादन होता है वो सबसे ही अलग रहता है। तेईस नंबर है, भारत में उगाई जाने वाली कॉफ़ी की अधिकतर किस्म। तो भारत में जो कॉफ़ी उगाई जाती है उसकी अधिकतर जो किस्में हैं वह अरेबिका किस्म की कॉफ़ी उगाई जाती है। आगे आपका चौबीस नंबर है, कॉफ़ी का सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य। तो कॉफ़ी का जो सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य कौन सा है? वो कर्नाटका है। कर्नाटक जो भारत में कॉफ़ी का उत्पादन होता है उसका अकेले सत्तर प्रतिशत उत्पादन जो है वो कर्नाटक में होता है। जो भी मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़े हुए हैं उन्हें ये क्वेश्चन मैं अभी एक दो दिन पहले ही बता चुका हूँ कि कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कर्नाटक है। पच्चीस नंबर है, विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक, यानी पूरे अगर विश्व की बात करते हैं तो विश्व में जो कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो ब्राज़ील है। ब्राज़ील काशी कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन करता है। छब्बीस नंबर है, एक मनुष्य की औसत शक्ति। एक मनुष्य की औसत शक्ति क्या होती है? तो जो मनुष्य की औसत शक्ति है वो जीरो पॉइंट वन एच पी मनुष्य की औसत शक्ति है। चलिए यहाँ पर आप आगे सत्ताईस नंबर है आपका, एक बैल की औसत शक्ति क्या है? तो एक बैल की जो औसत शक्ति है वो जीरो दशमलव पाँच एच पी एक बैल की औसत शक्ति होती है। अट्ठाईस नंबर है, एक घोड़े की औसत शक्ति क्या होती है? तो एक घोड़े की औसत शक्ति जो होती है वो जीरो दशमलव छः पाँच से एक दशमलव दो पाँच एच पी तक होती है। दोस्तों ये एच पी जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, एक बार देख लीजिएगा क्योंकि ये कई बार पूछी जा सकती है। मनुष्य की, बैल की और घोड़े की, इन तीन चीज़ों की कई बार हॉर्स पावर यानी औसत शक्ति कई बार पूछी जा चुकी है। चलिए उनतीस नंबर है, विंड मिल के लिए वायु की गति कितनी होनी चाहिए? विंड मिल के उचित तरीके से कार्य करने के लिए जो वायु की गति होनी चाहिए वो 10 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। कहीं कहीं भी ये 8 किलोमीटर से लेकर 30 किलोमीटर तक भी दर्शाया जाता है। तो नॉर्मली जो रेंज हम लेते हैं वो 10 से 30 किलोमीटर तक की मैक्सिमम जगह पर आपको मिलेगी। 10 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा की विंड वायु गति होनी चाहिए, जो कि विंड मिल को सही से कार्य करने के लिए ज़रूरत होती है।
तीस नंबर आपका है, चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं। ये क्वेश्चन भी अभी टेलीग्राम चैनल पर मैंने दो तीन दिन पहले बताया था कि चट्टानें तीन प्रकार की होती हैं, आग्नेय चट्टानें, रूपांतरित चट्टानें और अवसादी चट्टानें। कई हमारे मित्रों ने इस क्वेश्चन को गलत आंसर दिया है। कोई चार चट्टानें बता रहा है तो चार तरह की चट्टानें बता रहा है, तो कोई दो तरह की ही चट्टानें बता रहा है। तो काफ़ी ध्यान से देखिएगा कि चट्टानें तीन प्रकार की होती हैं, आग्नेय, रूपांतरित जिन्हें कायांतरित भी बोलते हैं, और अवसादी चट्टानें। ये तीन प्रकार की चट्टानें होती हैं। तो दोस्तों ये तीस क्वेश्चन तक मैंने इस वीडियो में आपको बताए हैं। एक हज़ार क्वेश्चंस की सीरीज है, तो आगे के और क्वेश्चंस भी आपको धीरे-धीरे सारी वीडियोज़ में मिलते रहेंगे। समय बहुत कम बचा है तो सारी वीडियोज़ डेली जल्दी-जल्दी आती रहेंगी। वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो पे हमें आप सहयोग देते रहिए, वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो के बारे में कुछ बताना हो तो कमेंट करिए। आप जितना हमें सहयोग देंगे हम उतना ही आपको वीडियोज़ के जरिए नोट्स प्रोवाइड कराते रहेंगे। समय कम है, वीडियो जल्दी जल्दी आती रहेंगी। बाकी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।